हेलो वल्कम बैक आरजे टेकंट्रेक दोस्तों कई लोगों का ATM गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है ऐसे में अगर पैसो की अमरजनसी हो तो मैं आपको यहां एक ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिसके जरीया आप ATM कार्ट के बिना ATM से पैसे निकाल सकते हैं इसके लिए आप अपने family member या दोस्त को call करके इसकी जानकारी देनी होगी कि आपका ATM गुम हो गया है या चोरी हो गया है आप दोस्ते family member को कहीं कि वो आपको SBA ATM जाकर IMT से पैसे ट्रांसफर करना है वो मैं आपको बता देता हूँ इसके लिए सबसे पहले आपको अपने दोस्ते family member से कहीं कि वो आपको beneficiary में add कर ले बेनिफिशरी में add करने की process यह है फोन के message box में जाकर बेनिफिशरी का मुपाइल नंबर प्लस बेनिफिशरी का नाम प्लस बेनिफिशरी के city में है उसका नाम प्लस city का pin code और message को 567676 पर message कर दें अब आपके friend या family member को SBA ATM जाकर अपना card swipe करके transfer option select करना है फिर अपना pin डाल कर IMT option select करें इसके बाद initiate IMT का option select करना होगा यहाँ पर आपको बेनिफिशरी का मुपाइल नंबर डालना होगा इसके बाद confirm और proceed option पर click करें इसके बाद जिसका ATM है उसका मुपाइल नंबर डालना होगा फिर confirm करके इसके बाद center code बनाना होगा अब आप कितना पैसा डालना चाहते हैं यहाँ type करें और correct button दबा दें इ इसके बाद जिस account में पैसे transfer करना चाहते हैं उसे select करें ऐसा करने पर आपके mobile पर एक message आएगा अब जिस person के पास ATM काड़ नहीं है उसे SBI की ATM मशीन में IMT option में जाना होगा यहाँ आपको खुद का mobile नमबर टाइप करना होगा और confirm और proceed option select कर दें यहाँ पर आपको चाहर डिजिट का code डालना है जो आपके दोस्ते family member ने बताया था इसके बाद आपके mobile पर एक OTP आएगा है उसे यहाँ type करें और confirm कर दें यहाँ आपको जितनी से 10,000 तक amount निकाल सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आये हो तो प्लीज चैनल को subscribe करें, like करें और share करें और आपका दिन शुब रहें